चलिए संदीप जी से बातचीत करते हैं। संदीप जी का सवाल आया है, वो कह रहे हैं विपुल सर नमस्ते। नमस्कार आपको भी संदीप जी। कह रहे हैं आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, धन्यवाद आपका संदीप जी। आ, कार्यक्रम आप पसंद कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आगे भी पसंद करते रहेंगे। कह रहे हैं मेरा सवाल ले लीजिए। कह रहे हैं इरकॉन के साढ़े छः सौ शेयर लिए हुए हैं दो सौ अठहत्तर रुपये के भाव पर, और इन्होंने लिया हुआ है आईआरएफसी भी चार सौ शेयर एक सौ अठहत्तर के भाव पर। कह रहे हैं मेरा नज़रिया एक साल का है, मुझे क्या करना चाहिए। इसी के साथ देव वाजपेयी जी का भी सवाल ले लेते हैं, क्योंकि उनका भी सवाल इसी तरह का है। कह रहे हैं hi Vipul sir, good afternoon, I have question on Ircon. सौ शेयर इन्होंने लिए हुए हैं तीन सौ रुपये के भाव पे। कह रहे हैं क्या मुझे एवरेज करना चाहिए, मेरा लंबी अवधि का नज़रिया है। दो बातें कॉमन है इन दोनों सवालों में, एक तो दोनों के पास ही इरकॉन है और रेलवे शेयर है, आईआरएफसी पे भी एक सवाल संदीप जी का है, और दूसरा ये कि एवरेज करना चाह रहे हैं यहाँ पर देव वाजपेयी जी। संदीप जी 278 पे लेकर के बैठे हुए हैं और 300 पे लेकर के बैठे हुए हैं देव वाजपेयी जी, अभी दो पे है, दोनों ही लॉस में है। आ, क्या करना चाहिए सर आईआरएफसी और इरकॉन पे, और ओवरऑल रेलवे पे आपका व्यू जानना चाहेंगे। आज आरवीएनएल पे काफ़ी अच्छी तेजी है, खैर इसको बजिंग स्टॉक्स में डिस्कस कर लेंगे। आपकी राय क्या रहेगी सर आ, रेलवे स्टॉक्स को लेकर के, अभी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए?
संदीप जी और वाजपेयी जी, आपको बताऊं, लास्ट टाइम भी मैंने बोला था, ये हमारे विपुल जी ना अमेरिका अमेरिका बहुत करते रहते हैं, मेरे को तो इस कंट्री से कोई लगाव नहीं है। ऐसे बदमाश लोग हैं ये कि वहां पे डेट्रॉइट में उनकी गाड़ियां बिकनी चाहिए, उन्होंने उन्होंने वहां का रेलवे सिस्टम ठप कर दिया। तो ऐसे बदमाश हैं ये।
जी।
तो यहाँ पे संदीप जी, वाजपेयी जी, मुझे बताइए, आईआरएफसी की आपके पास स्टॉक है, किसके पास है दम? कोई है प्राइवेट सेक्टर में जो ये कह दे कि हम रेलवे नेटवर्क पूरा ले लेते हैं रेलवे से? है कोई? किसी के पास है इतना पैसा? कोई दूसरा एनटीपीसी क्रिएट कर सकता है? अस्सी हजार मेगावाट की कैपेसिटी है, पांच करोड़ मेगावाट लगता है कैपेक्स। कौन से प्राइवेट सेक्टर के पास तीन लाख पचास हजार करोड़ है? अरे अगर मैं आपको बोलूं, टाटा जी को भी बोला जाए तो वो भी कहेंगे तीन लाख पचास हजार करोड़ सिर्फ पावर सेक्टर में नहीं लगाऊंगा, ये सिर्फ पब्लिक सेक्टर कर सकती है।
बिल्कुल
और IRCONS, Indian railway construction company, अरे इससे बढ़िया तो कोई कंस्ट्रक्शन कंपनी नहीं है। अफ्रीका में, तंजानिया में, जहां जहां उनको कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते हैं, ऑर्डर बुक्स फुल हैं। आप खाली ये शेयर प्राइस की वैल्यू को देखते हैं, but fundamentally these companies are very good. और एक जमाने में तो आईआरएफसी तो बिल्कुल हॉट स्प्रिंग था, जिसको देखो बाजार में आईआरएफसी के पीछे भाग रहा था। अब थोड़ा सा गिर गया गया पब्लिक सेक्टर तो आपके हृदय ये हो गए, फिर आप बोलेंगे यार मैं डांटता हूं। I am telling you the fundamentals of these things, these are the best companies, इसको मत बेचिए। फिर क्या खरीदेंगे? होल्ड करिए।
होल्ड करिए, आईआरएफसी इरकॉन दोनों में ही बने रहिए।